Rohit Sharma fit नहीं, ओवरवेट हैं, इसलिए Rohit Sharma शर्म कर लो। स्वागत है आप सभी का Sports Fact में और मैं हूं आपका अपना दिव्यांशु जायसवाल। भारत और Australia के बीच Border-Gavaskar series जारी है, जहां पर चार मैचों की Test series में भारत ने 2-0 से एक अजेय बढ़त जो है वो बना ली है और अब भारत यहां से इस ट्रॉफी को यानी कि सीरीज को हार तो नहीं सकता। यहां से ये सीरीज या तो ड्रॉ होगी या फिर भारत जो है एक तरफा इस पर जीत हासिल करेगा। बट इसी के बीच जहां पर एक तरफ Rohit Sharma, जिनका जो फॉर्म है वो वापस आ चुका है, टेस्ट फॉर्मेट में उन्होंने शतक लगा दिया है, इकसठ की औसत से रन बना रहे हैं, पूरे दोनों टेस्ट मैचों में अच्छे खासे लय में देखे, तो इसी के बीच पूर्व भारतीय कप्तान और पूर्व world cup winner captain Kapil Dev ने एक ऐसा अजीबोगरीब बयान दिया है जो Rohit Sharma के फैंस को पसंद नहीं आ रहा है। तो चलिए सबसे पहले तो आपको बयान बताते हैं कि आखिर Kapil Dev ने क्या कहा है जिसके चलते Rohit Sharma के जो फैंस हैं और जो भारतीय क्रिकेट फैंस हैं उनका जो पारा है वो हाई हो जाएगा। Kapil Dev ने कहा कि फिट रहना बेहद अहम है, ये शर्म की बात है अगर आप फिट नहीं हैं, Rohit को इस पर काम करना चाहिए। साथ ही उन्होंने कहा कि वो महान बल्लेबाज हैं, लेकिन जब बात फिटनेस की हो तो वो टीवी पर थोड़ा ओवरवेट यानी कि मोटे दिखते हैं। जब आप टीवी पर देखते हैं तो ये अलग लगता है और फिर रियल लाइफ में अलग। लेकिन मैं जो कुछ भी देखा, Rohit एक महान खिलाड़ी हैं और महान कप्तान भी है, लेकिन उसको फिट होने की ज़रूरत है। विराट को देखो, जब भी उसे देखो तुम कहते हो कि ये है फिटनेस। इससे पहले भी Kapil Dev ने एक चीज़ कही थी। Kapil Dev ने कहा था कि जब क्रिकेट कौशल की बात आती है तो Rohit Sharma सर्वश्रेष्ठ में एक हैं, लेकिन उनके फिटनेस के बारे में ऐसा कहना गलत होगा। Rohit Sharma में कोई कमी नहीं है, उनके पास सब कुछ है, लेकिन मुझे व्यक्तिगत रूप से लगता है कि उनके फिटनेस पर एक बड़ा सवालिया निशान है। क्या वो काफ़ी फिट हैं? क्योंकि एक कप्तान ऐसा होना चाहिए जो अन्य खिलाड़ियों को फिट होने के लिए प्रेरित करे। टीम के साथियों को अपने कप्तान पर गर्व होना चाहिए। तो ये कहा है Kapil Dev ने Rohit Sharma पर, जो फिलहाल भारतीय टीम के कप्तान हैं, तीनों फॉर्मेट में कप्तान हैं। टी ट्वेंटी में अभी खैर रेस्ट पर चल रहे हैं, बट हार्दिक पांड्या को कप्तानी दी गई है। बट वनडे और टेस्ट में Rohit Sharma कप्तानी से अपना लोहा मनवा चुके हैं, स्पेशली बायलैटरल सीरीज में। हालांकि बड़े टूर्नामेंट्स में अभी भी Rohit की अग्नि परीक्षा बाकी है, बट Border-Gavaskar series में जिस तरह से Rohit Sharma का बल्ला चल रहा है या कप्तानी चल रही है, उस बीच Kapil Dev का ये बयान आना थोड़ा सा अजीब लगता है, क्योंकि एक तरफ Rohit Sharma जो है रन बना रहे हैं, अच्छी कप्तानी कर रहे हैं, Australia को हरा भी रहे हैं, और दूसरी तरफ Kapil Dev का ये बयान Rohit Sharma के फैंस के बीच एक गुस्से की वजह बन गया है। हालांकि Rohit Sharma की फिटनेस पर हर कोई सवाल उठाता रहा है, पूर्व क्रिकेट एक्सपर्ट्स हो, फैंस भी हो, बहुत सारे सोशल मीडिया पर अलग-अलग शब्दों का इस्तेमाल किया जाता है Rohit Sharma के लिए, और Rohit Sharma का इंजरी से खास नाता भी रहा है। दो हैमस्ट्रिंग, दो बार हैमस्ट्रिंग इंजरीज हुई है उन्हें। साउथ अफ्रीका का, का जो टेस्ट दौरा था वो उन्होंने मिस कर दिया था, उसके बाद बांग्लादेश का जो टेस्ट दौरा था वो भी मिस कर दिया था। तो अब तक कप्तान के तौर पर जब से वो कप्तान बने हैं स्पेशली टेस्ट फॉर्मेट में, अब तक विदेशों में अब तक कप्तानी करने का मौका ही नहीं मिला है भाई, क्योंकि बांग्लादेश की पूरी सीरीज इन्होंने मिस कर दी थी।
इंग्लैंड से जो रीस्केड्यूल टेस्ट मैच था इकलौता, वहां पर इन्हें कोरोना हो गया था, जिसके चलते जसप्रीत बुमराह ने कप्तानी की थी। वहीं बांग्लादेश में केएल राहुल ने कप्तानी की थी। तो Rohit Sharma का इंजरी से बहुत ज़्यादा नाता रहा है और हमेशा उनकी फिटनेस पर सवाल उठाते रहे हैं, चाहे वो पूर्व क्रिकेट एक्सपर्ट्स की बात करें या फिर फैंस की भी बात करें। और हमेशा विराट से कंपैरिजन ज़रूर होता है उनकी फिटनेस का, क्योंकि विराट की जो फिटनेस है वो सुप्रीम फिटनेस मानी जाती है। पूरे स्पोर्ट्स जगत में अगर बात करें तो virat kohli का नाम टॉप थ्री या टॉप फाइव में आप ले सकते हैं सबसे फिट एथलीट्स के तौर पे। वो रोनाल्डो को फॉलो करते हैं। अगर आप नोवाक जोकोविच को देखें तो वो भी उनके रोल मॉडल रहे हैं। तो इस तरह से फिटनेस के मामले में विराट का कोई सानी नहीं है और इसीलिए हमेशा विराट और रोहित को फिटनेस के मामले में कंपेयर किया जाता है। बट अगर क्रिकेट स्किल्स की बात करें तो दोनों ही बल्लेबाज बहुत शानदार है अपने अपने जोन में। बट Kapil Dev का ये जो बयान है इसने सोशल मीडिया पर एक अलग टॉपिक को वापस उठा दिया है और एक अलग आग लगा दी है, स्पेशली rohit sharma के फैंस के बीच में। अब आपके इस बारे में क्या राय है, आपको क्या लगता है, क्या rohit sharma फिट है, क्या rohit sharma ओवरवेट है, या फिर rohit sharma के साथ अभी जो rohit sharma जिस तरह से खेल रहे हैं या rohit sharma की जो फिटनेस है वो सही है या गलत है? आपकी जो भी राय हो आप कमेंट सेक्शन में कमेंट करके बताइए। साथ ही अगर वीडियो पसंद आया हो तो इसे लाइक और शेयर जरूर कीजिए और Sports Fact चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा।